तो बहुत लोग मुझे कमेंट करते थे कि भाई वीडियो कैसे बनाते हो, किस ऐप से एडिट करते हो, म्यूज़िक कहाँ से लेते हो। तो मैं इन सब सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में ही दूँगा, तो बने रहिए लास्ट तक। हाँ तो एडिटिंग एक ऐसी चीज़ है जो आप अगर एक बार सीख गए ना तो आपको इतना पसंद आ जाएगा कि आप चौबीस घंटे बस एडिटिंग ही करते रह जाओगे। इसका मतलब ये नहीं कि आप खाना ना खा के मर जाए। तो सीधा पॉइंट पे आते हैं। तो मैं जो ऐप यूज़ करता हूँ, मैं अपना हर एडिटिंग मोबाइल में ही करता हूँ और ऐप का नाम है इनशॉट। शायद जानते ही होंगे, शायद आप इसी में करते होंगे। और इसमें एडिटिंग करना सच में बहुत ही सिंपल है। ग्रीन स्क्रीन वगैरह सब मिलता है यहाँ पर। और अब तो नया अपडेट आया है, बहुत सारे स्टिकर्स और बहुत कुछ आया है, डाउनलोड करके देख लेना। ओए टोनी, वीडियो बना रहा है तो डिटेल में बोलना। नहीं, मैं नहीं बोलूँगा, उससे तुझे क्या, तू मर जा, तुझे लेकर ही मरूँगा। हाँ तो आ जा। वो अभी अभी जो हुआ उसे जाने दो यार। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया, अब रह गया है सेकंड क्वेश्चन, यानी कि मैं म्यूज़िक कहाँ से लेता हूँ। तो जाहिर सी बात है म्यूज़िक तो गूगल से ही लूँगा ना, बस म्यूज़िक का नाम याद रखना है और गूगल पे लिखो और म्यूज़िक के नाम के बाद लिख दो एम पी थ्री। तो आप अगर म्यूज़िक लेना चाहते हो तो एम पी थ्री लिखना, और अगर आप वीडियो लेना चाहते हो तो एम पी फोर लिखना, तो वीडियो आ जाएगा। और ये सर्च करके आप कोई भी वेबसाइट में एंटर करके तो download M P three, M P four दोनों ऑप्शन आएंगे। एम पी थ्री अगर गाना लेना चाहते हैं तो एम पी थ्री दबाना है, और अगर वीडियो लेना चाहते हैं तो एम पी फोर दबाना है। So easy to make, I mean easy to download music. तो हो गया, सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया। अब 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 थर्ड क्वेश्चन क्या था? ओ हाँ, थर्ड क्वेश्चन था कि वीडियो कैसे बनाते हो, यानी कि एडिटिंग। एडिटिंग को आप आपको खुद ही सीखना पड़ेगा। और एडिटिंग के समय क्या होता है ना, कई बार ऐसा होता है कि पूरा वीडियो डिलीट हो जाता है, या फिर आप अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करने के बाद जब वीडियो को देखते हैं तब आपको याद आता है कि यार यहाँ पर तो गलती हो गई, फिर से डिलीट करना पड़ता है चैनल से वीडियो, उसके बाद फिर से एडिट करना पड़ता है। ये सब ना हर एडिटर्स के साथ होता है, तो इससे कभी गिव अप मत करना, ये तो होता ही रहता है। बस इतना ही। और वीडियो अगर थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो कमेंट में ज़रूर बताना कि अच्छा लगा या बुरा, और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, और इंस्टाग्राम में फॉलो कर देना। Okay, bye bye.
तो फ़िलहाल तो मोहित ने बच्चों को पढ़ाना चालू कर दिया परसों से तो देखते हैं कि वो क्या सिखा रहा है। ओए मोहित, बच्चों को क्या सिखा रहा है तू? सब्जेक्ट कौन सा है यार, बता। आज तो छुट्टी है बच्चों का, बस ऐसे ही बुला लिया गाली सिखाने। अबे मत सिखा।